हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम अगेन. कार्यपुस्तिका के अगले भाग में हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। चैप्टर नंबर हमारा कौन सा चल रहा है? फाइव। ठीक है भाई, तो ये क्या क्वेश्चन है देखें। जमालो अपनी आय को जिन जिन कार्यों में खर्च करती है उसका रिकॉर्ड रखती है, उसे नीचे सारणी में दिखाया गया है। ठीक है, कहाँ कहाँ खर्च कर रही है? भोजन पर तीस प्रतिशत, ठीक है, किराया पर पच्चीस प्रतिशत, और ये ये समय नहीं आना था, यहाँ पर ये आनी चाहिए थी इसकी आय। ठीक है, मनोरंजन पर पंद्रह प्रतिशत, कपड़े दस प्रतिशत, किताबें दस और अन्य दस। उसने इसे पाई चात चा, पाई चित्र से दिखाना तय किया, पाई चार्ट भी बोल देते हैं। एक वृत्त में 360 डिग्री का कोण होते हैं, अतः वृत्त का 360 डिग्री उसका कुल खर्च दिखाएगा और पाई चित्र इस प्रकार है। ठीक है, ये आपके सामने पाई चित्र दिखाई दे रहा है कि ये हिस्सा जो मैंने ब्लू किया है ये किराए का है। ठीक है, ये हिस्सा जो मैंने रेड कर दिया ये कपड़े का है, और ये किताबों का है, ये मनोरंजन का है, ये अन्य है और ये भोजन है। ठीक है भाई, आगे बात समझ में। अब हम क्या करेंगे कि इन सबको डिग्री में बदलेंगे। कैसे कैसे बदलेंगे, ध्यान देना। ये जब देखो यहाँ से हमारा रेडियस इस तरह से घूमकर वापस आता है तो ये पूरा कोण बनता है 360 डिग्री का। ठीक है, और ये खर्चा दे रखा है प्रतिशत में, प्रतिशत होता है सौ में से, ध्यान से समझना मेरी बात को। तो ये क्या कहता है कि भोजन पे तीस प्रतिशत खर्च करा। तो एक मैं सीधा सा तरीका बताऊं कि प्रतिशत का मतलब सौ में से, तो सौ में से जो खर्चा किया भोजन पर वो कितना है तीस, एक में से खर्चा कितना हो जाएगा तीस बटे सौ, और हमारा कोण है तीन सौ साठ डिग्री। तो हम ये जानना चाह रहे हैं कि इसका कितना कोण उसने खर्च किया, तो जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, और ये आ जाएगा एक सौ आठ डिग्री का कोण उसने भोजन के लिए उसने जो खर्चा किया वो कोण के माध्यम से अगर हम दिखाएं तो वो एक सौ आठ डिग्री बनता है। यानी ये इतना कोण इस रेखा से इस रेखा तक का जो ये ब्लू कलर का कोण बन रहा है ये एक सौ आठ डिग्री बनता है, और प्रतिशत में दिखाएं तो उसकी आय का ये तीस प्रतिशत है। तो अभी हमने इन सब प्रतिशत को डिग्री में बदलना है। क्लियर है आगे मेरी बात समझ में आपको? तो अब मैं आगे चलती हूँ। अगले पृष्ठ पर देखिए क्या कहता है कि कपड़े पे किया गया खर्च कुल खर्च का दस प्रतिशत है, तो उसको डिग्री में बदलना है तो वो क्या हो जाएगा तीन सौ साठ का दस प्रतिशत। अब एक बात का ध्यान रखना कि तीन सौ साठ गुणा दस प्रतिशत। प्रतिशत हटाने के लिए हम क्या कर देते हैं, बटे में सौ लगा देते हैं। तो जीरो से जीरो कट गई, जीरो से जीरो कट गई, ये आ गया छत्तीस डिग्री। तो जो इसने यहाँ ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ है। अब ये कहता है भोजन, भोजन का अभी मैं आपको बता चुकी हूँ, तीन सौ साठ गुणा तीस बटे सौ, दो जीरो कट गई, ये आ गया एक सौ आठ डिग्री। आगे बढ़ूँ, अब ये कहता है किराए पर और किताबों पर, तो मैं थोड़ा पहले देख लूँ किराए पर कितना है। किराया पर है भाई पच्चीस प्रतिशत और किताबों पर है दस, तो पच्चीस और दस को हम प्रतिशत में बदलते हैं, ठीक है। तो पच्चीस और दस को किराया और कपड़ा, ठीक है, ध्यान देना भाई, किराया और किताब है भाई, किताबों पर दस, ठीक है ना, किराए पर पच्चीस, किताब पर दस, किराए पर पच्चीस और किताब पर दस। थोड़ा और नीचे ले आती हूँ मैं इसको, ए ऐसे, ठीक है। तो ये तो भोजन का हो गया, किराए पर है पच्चीस, तो इसको डिलीट कर दूँ, आगे बढ़ती हूँ। ये देखो किराए पर है पच्चीस प्रतिशत, तो ये हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत गुणा तीन सौ साठ डिग्री, और ये हो जाएगा प्रतिशत के नाम का नीचे आ जाएगा सौ गुणा में तीन सौ साठ डिग्री, जीरो से जीरो कट गई, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस और दो एकम दो, दो आठे सोलह, और ये आ जाएगा अट्ठारह पंजे नब्बे, तो ये हमारा बन जाएगा नब्बे। तो ये आ गया हमारा किराए पर। अब है किताबों पर, तो किताबों पर है भैया दस प्रतिशत, तो दस प्रतिशत गुणा तीन सौ साठ, तो इसको कर दो तीन सौ साठ गुणा दस बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ये हो गया छत्तीस डिग्री। और अन्य पर भी दस प्रतिशत है तो वो भी आ जाएगा छत्तीस डिग्री। तो, तो ये था आपका प्रश्न नंबर पंद्रह। आगे बढ़ते हैं भाई हम प्रश्न संख्या सोलह पर। देखिए जरा, नीता के नीता के बगीचे में बोई गई सब्जियों का पाई चार्ट सामने दिखाया गया है, ये दिखा रखा है नीता का पाई चार्ट, ठीक है। गोभी बीस प्रतिशत, धनिया पंद्रह प्रतिशत, बैंगन पच्चीस प्रतिशत और गाजर चालीस प्रतिशत, ठीक है भाई। तो ये कहता है कि नीता ने बैंगन कितने प्रतिशत बाग भाग में लगाए हैं, तो वो तो साफ दिखाई दे रहा है कि उसने जो बैंगन लगाए हैं वो पच्चीस प्रतिशत भाग में लगाए हैं, सबको दिखाई दे रहा है ये तो। अब नीता के बगीचे में कुल एक सौ साठ पौधे हैं, तो गाजर के कितने होंगे? अब आपने ये समझना है कि कुल एक सौ साठ हैं, प्रतिशत कितना होता है भाई चालीस में सौ में से। अब गाजर के पौधे अगर कुल सौ पौधे हैं तो गाजर के हैं चालीस, कुल एक पौधा है तो गाजर के हैं चालीस बटे सौ गुणा एक सौ साठ, तो ये दो जीरो कट गई और सोलह चौकू चौंसठ पौधे उसने गाजर के लगाए हैं, तो ये चौंसठ आ जाएगा और ये हमारा पच्चीस प्रतिशत। तो ये थी प्रश्न संख्या सोलह।
अब हम करते हैं बेटा प्रश्न संख्या सत्रह। क्या कहता है, कक्षा आठवीं के सौ छात्रों द्वारा विभिन्न खेलों में खेलने में रुचि के आंकड़े प्रतिशत में नीचे दिए गए हैं। यानी कि ये क्या कहता है, खेल का नाम और छात्रों की संख्या। क्रिकेट में पैंसठ प्रतिशत है भाई, ये ध्यान रखना। फुटबॉल में पंद्रह प्रतिशत बच्चों की रुचि है, हॉकी में दस प्रतिशत, हैंडबॉल में तीन प्रतिशत और वॉलीबॉल में सात प्रतिशत। तो कहता है कि इस सारणी को पूरा करो, यानी कि केंद्रीय कोण बनाओ। हम पहले ही कर चुके हैं इसको पूरा। केंद्रीय कोण का मतलब 360 में से निकालना है, तो ये बन जाएगा 360 गुणा पैंसठ प्रतिशत है, तो नीचे आ जाएगा सौ, एक जीरो से एक जीरो कट गई, और ये बन जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच तीय पंद्रह, पाँच दूनी दस, और ये बन जाएगा दो एकम दो, दो आठे सोलह, अठारह गुणा तेरह, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीय चौवन, पाँच अठारह एकम अठारह और पाँच कितना हो जाता है, अठारह और पाँच हो जाता है तेईस, तो ये बन गया दो सौ चौंतीस डिग्री। दो सौ चौंतीस डिग्री का कोण हमें बनाना पड़ेगा। ठीक है, अब मैं इसको कैलकुलेशन को मिटाकर यहाँ लिख रही हूँ डायरेक्ट कोण का नाम कि कितने डिग्री का हमारा केंद्रीय कोण बना। आपकी बुक में आपको पूरी जगह मिलेगी, तो आप उस बुक में यहाँ पर लिख देना दो सौ चौंतीस डिग्री। आगे बढ़ूँ भाई मैं, अगला है पंद्रह प्रतिशत, तो मैं यहाँ साइड में करके दिखा रही हूँ। पंद्रह प्रतिशत का मतलब है पंद्रह गुणा तीन सौ साठ बटे सौ, जीरो से जीरो कट गई, पाँच दूनी दस, पाँच तीये पंद्रह, दो एकम दो, दो आठे सोलह, अठारह तीये चौवन। और दस प्रतिशत का हमने पीछे भी किया था, तो दस गुणा तीन सौ साठ बटे सौ, तो ये जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कट गई, ये आ गया छत्तीस डिग्री। और तीन प्रतिशत का जब आप करोगे, तीन प्रतिशत का, थोड़ा सा मैं एक बार इसको इरेज कर रही हूँ सारे को, तो ये बन गया दो सौ चौंतीस डिग्री, ये बन गया चौवन डिग्री, ये बन गया छत्तीस डिग्री। और तीन गुणा तीन सौ साठ बटे सौ जब आप करोगे तो भैया दो पाँच दस और दो एकम दो, दो आठे सोलह, बेटा जी ये बन गया अठारह तीये चौवन बटे पाँच, तो ये बना पाँच एकम पाँच, ना जाने की जीरो और पाँच आठे चालीस। अब ये दशमलव में आ गया भाई दस पॉइंट आठ डिग्री। और सात से करोगे इसको तो यहाँ सात आ जाएगा, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, ठीक है। और एक सौ छब्बीस को पाँच से करोगे, मैं अलग कलर यूज करती हूँ, तो ये बनेगा एक सौ छब्बीस बटे पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस, यानी ये बनेगा पच्चीस पॉइंट दो डिग्री। ठीक है, तो ये कुल हमारा हो जाता है यहाँ पर तीन सौ साठ डिग्री। ठीक है, ये हो जाता है हमारा तीन सौ साठ डिग्री। और अब हमें इसका आयत चित्र बनाना है। तो मैं एक बार इसकी सारी कैलकुलेशन को यहाँ से हटाऊंगी और दोबारा से मैं यहाँ आपको लिखूंगी ताकि मुझे पाई चार्ट बनाना, आयत चित्र नहीं पाई चार्ट बनाना, तो पाई चार्ट आपको बना के दिखा सकूँ। ठीक है भाई। तो पहला देखो, ये वैसे कह रहा है प्रतिशत में, मुझे लग रहा है कि मैं भी कि इसने कुछ गलत किया हो, यहाँ नहीं, ठीक किया है। पैंसठ और पंद्रह कितना हो गया, अस्सी, और दस नब्बे और दस सौ, तो प्रतिशत में ही है ये हमारा। तो ये वाला कोण हमारा बन रहा है दो सौ चौंतीस डिग्री, ये बन रहा है चौवन डिग्री, ये बन रहा है छत्तीस डिग्री, ये दस दशमलव आठ डिग्री और ये पच्चीस पॉइंट दो। अब इसके लिए पाई चित्र कैसे बनाओगे कि एक सेंटर ले लेना और एक रेडियस ले लेना और उस रेडियस पर पहले वो कोण बनाना जो आपसे बनाना संभव हो। छोटे डी से दो सौ चौंतीस डिग्री का कोण नहीं बनेगा, उससे केवल एक सौ अस्सी डिग्री का कोण बनेगा। तो आप पहले चौवन का बना लो। आपने यहाँ पर डी रखना है, ये मैं जो डॉट लगा रही हूँ यहाँ पर, और इस पर डी की नोक को रखते हुए आपने जो एंगल बनाना है वो चौवन डिग्री का लेना है, जो कि साठ से भी थोड़ा कम होएगा। मान लीजिए ये आ गया, तो ये हो गया चौवन डिग्री का। ये किसको दिखा रहा है, फुटबॉल को। अब यहाँ पर अगला भाग मैं अगले कलर से लेती हूँ, ब्लू कलर से लेती हूँ। फिर से यहीं पर आपने प्रकार डी रखना है, इसके ऊपर लेके जाना है और आपने लेना है छत्तीस डिग्री का। कितने डिग्री का, छत्तीस डिग्री का। तो ये मान लिया हमारा आ जाता है छत्तीस, डी से आप ले सकते हो भाई ये बात। अच्छा, तो ये हो गया हॉकी के बच्चे, ये हो गए हॉकी के। अब है दस पॉइंट आठ, तो यहाँ रखकर आप दस पॉइंट आठ यानी कि दस और ग्यारह के बीच में आधे से थोड़ा सा बढ़ा के आप लोगे तो ये दस पॉइंट आठ लगभग आएगा। फिर आप यहाँ लोगे अगला कोण, आ, ये हो जाएगा पच्चीस डिग्री का, और ये पूरा फिर आपका जो बच जाएगा वो दो सौ चौंतीस डिग्री का हो जाएगा। तो यहाँ आपने फुटबॉल लिखा, यहाँ हॉकी लिखा, और फिर आपने छत्तीस के बाद दिखाया है हैंडबॉल, तो ये हैंडबॉल हो जाएगा। फिर ये आपका वॉलीबॉल हो जाएगा और फिर ये आपका क्रिकेट हो जाएगा। ठीक है, किसी भी डाउट के लिए आप मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें और आप वहाँ भी मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। और अगर अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब किए बिना आप देख रहे हैं तो प्लीज़ जल्दी से पहले सब्सक्राइब कर ले, लेक्चर को बीच में पॉज करके। आगे बढ़ती हूँ मैं क्वेश्चन नंबर एटीन पर। रिंकी को पिछले महीने जेब खर्च के बीस रुपये मिले। रिंकी को कितने मिले भैया, बीस रुपये। और उसका पाई चित्र निम्न अनुसार है। उसने अपनी बचत का एक सौ अस्सी प्रतिशत तो बचा लिया, मेले में नब्बे प्रतिशत नब्बे डिग्री का खर्च करा, मिठाई पे छत्तीस डिग्री और ये चौवन डिग्री, अभी आया है छत्तीस डिग्री और चौवन डिग्री। रिंकी के प्रत्येक खर्च को प्रतिशत में बताओ। अब प्रतिशत में बताना है, पिछला सवाल उल्टा था, प्रतिशत में दे रखा था, डिग्री में बताना था, अब डिग्री में दे रखा। अब एक बात को समझो, ये पूरा एंगल तीन सौ साठ डिग्री है और तीन सौ साठ में से एक सौ अस्सी डिग्री इसने खर्च कर रखा है, किस पे, बचत पे। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, तो कैसे करोगे, प्रतिशत में कैसे बदलोगे? जो खर्चा करा वो ऊपर, कुल एंगल नीचे, और क्योंकि प्रतिशत में बदलना है तो गुणा सौ, जीरो से जीरो कट गई, अठारह एकम अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, और दो से सौ को काटोगे तो उसने पचास प्रतिशत भाग अपना बचा लिया है। बात समझ आ रही है मेरी? बात समझ आ रही है? अगर प्रतिशत को डिग्री में बदलना हो तो सौ नीचे, तीन सौ साठ ऊपर। अब डिग्री में बदलना है तो तीन सौ नहीं, प्रतिशत में बदलना है तो डिग्री नीचे, सौ ऊपर। तो अब हम देखते हैं, कहता है मेले में खर्च, मेले में कितना खर्च करा है? नब्बे डिग्री, तो कितने में से करा? तीन सौ साठ में से, तो नब्बे बटे तीन सौ साठ गुणा सौ, जीरो से जीरो कट गई, नौ एकम नौ, नौ चौके छत्तीस, चार दूनी आठ और चार पाँचे बीस, तो ये हो गया पच्चीस प्रतिशत। अब कहता है चॉकलेट पर, चॉकलेट पर करा है चौवन डिग्री, तो ये हो जाएगा चौवन बटे तीन सौ साठ गुणा सौ, जीरो से जीरो कट गई। अब देखना भाई ध्यान से, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तीये चौवन, दो पाँचे दस और पाँच तीये पंद्रह प्रतिशत। समझ में आया? प्रतिशत में जब भी बदलना हो तो हमेशा सौ से गुणा की जाती है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आगे क्या है। ये कहता है कि एक सिक्के को उछालने पर चित आएगा और तालिका पूरी कर, निश्चित नहीं, निश्चित तो नहीं है, करना क्या है पहले इसको देखते हैं, सारणी को पूरा करना है। निश्चित है नहीं है, भाई सिक्का उछाला तो हंड्रेड परसेंट भाई चित ही आएगा, तुम्हें पता है इस बात का, नहीं ऐसा तो नहीं, उसका पट भी आ सकता है। असंभव है नहीं, असंभव भी नहीं है, हो भी सकता है कि आ जाए परंतु निश्चित रूप से नहीं है। ठीक है, क्योंकि भाई देखो हो सकता है चित आ जाए लेकिन कंफर्म नहीं कह सकते क्योंकि पट भी आ सकता है। कारण क्या है? क्योंकि सिक्के पर चित व पट दोनों के आने के बराबर चांस हैं। चित व पट दोनों के आने का बराबर चांस को क्या कहते हैं? अवसर है। ठीक है, दोनों के आने का बराबर अवसर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक महीने बाद आपकी उम्र बढ़ेगी, निश्चित? हाँ बिल्कुल निश्चित है। असंभव नहीं, असंभव थोड़ी, उम्र तो बढ़ेगी, तो हो भी सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं, खाली छोड़ दो। कारण ये एक निश्चित घटना है भाई, ऐसा तो सबको पता है कि भाई उम्र तो बढ़ेगी एक महीने के बाद, तो ये एक निश्चित घटना है, ध्यान देना। एक पासे को फेंकने पर आठ आएगा, बिल्कुल भी नहीं आएगा, असंभव है? हाँ असंभव है। निश्चित हो भी सकता है, नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि एक पासे पर अधिकतम क्या होता है? अंक छः होता है, तो एक बार में अधिकतम छः ही आएगा। एक पासा है भैया, एक पासे पर अधिकतम अंक छः होता है, तो आठ तो आएगा नहीं। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये कहता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक तीन सौ साठ डिग्री होना। एक बार हम ऑप्शंस देख लेते हैं क्या क्या है हमारे ऑप्शंस देख लेते हैं। ये निश्चित असंभव, तीन सौ साठ डिग्री का होना निश्चित है, नहीं है। असंभव है, हाँ असंभव है। हो सकता है पर निश्चित नहीं है, नहीं बिल्कुल नहीं है, ऐसा हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता। कारण, कारण लिख देना कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 डिग्री होता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है। आगे बढ़ते हैं भाई, अब हम एक मिनट भाई। अब ये आगे कहता है कि कल बारिश आएगी, निश्चित है, नहीं है, असंभव है, नहीं है, हो सकता है। जैसे ये ऑप्शन पढ़ो क्या है, ये कहता है कि हो सकता है पर निश्चित रूप से नहीं, तो हाँ, तो हम इसको कहेंगे बारिश का चल रहा है, ये निश्चित रूप से कहेंगे हाँ, क्योंकि कुछ भी संभावना हो सकती है। कारण लिख देते हैं कि कुछ भी संभावना हो सकती है या कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो और आगे बढ़ते हैं। एक पासे को फेंकने पर चार आएगा, एक पासे को फेंकने पर चार आएगा, निश्चित है। इसका ना उत्तर भाई मैं ऊपर करके दिखा रही हूँ आपको थोड़ा सा। एक पासे को फेंकने पर चार आएगा, निश्चित है, नहीं है, ठीक है, असंभव है, नहीं है, हो सकता है, हाँ, क्योंकि पासा फेंकने पर एक से छः तक कोई भी संख्या आ सकती है। पासा फेंकने पर एक से छः तक कोई भी संख्या हमें प्राप्त हो सकती है। इसको लिख लेना भाई, मैं एक बार बोल रही हूँ, पासा फेंकने पर एक से छः तक कोई भी संख्या प्राप्त हो सकती है। सूर्य का पश्चिम से निकलना, ध्यान देना, सूर्य का पश्चिम से निकलना निश्चित है, नहीं है, बिल्कुल भी निश्चित नहीं है, ठीक है। असंभव है, हाँ असंभव है। हो सकता है, नहीं हो सकता है, कारण लिख दो ना, क्योंकि सूर्य हमेशा पूर्व दिशा से निकलता है। सूर्य हमेशा कहाँ से निकलता है? पूर्व से उदय होता है। सूर्य हमेशा पूर्व से उदय होता है, ठीक है भाई। तो हमने यहाँ क्या देखा कि इस सारणी में हमने देखा कि कुछ चीज़ें निश्चित होती हैं जिन्हें बदला नहीं जा सकता, और हमने देखा कि कुछ चीज़ें निश्चित होती है जिन्हें बदला नहीं जा सकता, कुछ चीज़ें हो भी सकती है और नहीं भी, जिन्हें हम संभावना या अनुमान के आधार पर कहते हैं, जिन्हें हम प्रायिकता कहते हैं, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं अब हम प्रश्न संख्या बीस। जब एक पासे को फेंका जाता है तो संभावित परिणाम क्या होंगे? तो या तो एक आएगा, या दो आएगा, या तीन आएगा, या चार आएगा, या पाँच आएगा, या छः आएगा। ये हो गए संभावित परिणाम। आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या इक्कीस पर। एक थैले में एक लाल और एक सफ़ेद गेंद है, थैले में से गेंद निकालने के कुल संभावित परिणाम। भैया मान लो थैले में दो गेंद हैं, एक लाल है और एक सफ़ेद है। अब आपने थैले में हाथ डाला तो आपको लाल गेंद भी मिल सकती है और सफ़ेद भी मिलेगी एक, लेकिन संभावना तो दोनों की है ना, तो कुल परिणाम हो जाएंगे दो।
थैले में से लाल गेंद को निकालने के परिणाम, अगर मैं थैले में हाथ डालूँ तो कितनी लाल गेंद है? केवल एक है। थैले में से सफ़ेद गेंद को निकालने के परिणाम केवल एक है। लाल गेंद की प्रायिकता का मतलब होगा कि लाल गेंद का परिणाम बटे कुल परिणाम, लाल गेंद एक है, कुल परिणाम दो है, तो प्रायिकता हो जाएगी एक बटा दो, अर्थात थैले में से लाल गेंद आने के आधे चांस हैं। आगे बढ़ते हैं, सफ़ेद गेंद की प्रायिकता भी क्या हो जाएगी? एक बटा दो। और ये है इस <clears throat> चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन। एक सिक्के को पांच बार उछाला जाता है तो उसके चित आने की प्रायिकता हेतु बताओ, वह वास्तव में आए परिणामों से उनकी तुलना करो। सिक्का अगर एक बार उछालेंगे, ठीक है, एक सेकंड भाई, अब ये कहता है कि सिक्के को पांच बार उछाला, पहली बार में हो सकता है कि चित आ जाए, हेड आ जाए, दूसरी बार में टेल आ जाए, तीसरी बार में हेड आ जाए, चौथी बार में टेल आ जाए, पांचवी बार में टेल आ जाए, ठीक है। तो पाँच में से हेड कितनी बार आया? दो बार, तो प्रायिकता हो जाएगी दो बटा पाँच। अब ये कहता है कि वास्तव में फेंक कर आए परिणामों से तुलना करो, तो ये काम आप कर लेना, सिक्के को उछालना, जो भी आए वो आपने यहाँ लिखना है अपना परिणाम। अगर आपका यहाँ हेड आए तो हेड लिखना, टेल आए तो टेल लिखना, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात को, हैं? और यहाँ सारे खानों में आपने अपना लिख देना है और फिर आपने अपनी प्रायिकता बतानी है कि भाई पाँच में से कितनी बार आपका हेड आया है। तो ये बहुत ही छोटा सा चैप्टर था, आसान सा हमारा चैप्टर था, आंकड़ों का हमारा क्या था, निरूपण था, क्या था चैप्टर का नाम। तो कोई भी डाउट है तो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है और किसी भी डाउट के लिए मुझे व्हाट्सएप ग्रुप पे आप कांटेक्ट कर सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे लेक्चर को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.